दोस्तों अगर आप चाहते हो कि इस टॉपिक की तरह ही बाकी टॉपिक पे आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो प्लीज आप नीचे उस टॉपिक का नाम कमेंट करना, जिससे मुझे पता चलेगा कि हाँ आपको ये टॉपिक चाहिए, जिससे जिनके कमेंट सबसे ज्यादा होंगे उस टॉपिक पे नेक्स्ट वीडियो आपको दिखाई देगा। सर नेक्स्ट वीडियो कब दिखाई देगा? तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जैसे ही 500 लाइक्स का टारगेट कंप्लीट होगा, इसके लिए बस 500 लाइक they रहा हूँ, उतना तो आप मुझे मोटिवेट करने के लिए कर सकते हो, जिससे मैं फ्री में भी बहुत सारी चीजें मैं आपके लिए कर सकूँ, मैं आपके लिए बहुत सारा काम कर सकूँ। इसके पहले भी मैंने बहुत सारे वन शॉट बना के दिए हैं और आने वाले टाइम में आपके एग्जाम के पहले मैं बहुत सारी चीजें कवर कर दूंगा। तो चलते हैं दोस्तों, वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। अब देखो, अगर आप इसे वन शॉट फॉर्म में अगर कवर करने की कोशिश करोगे तो किस तरह से आप कवर कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि कुछ चीजें सबसे पहले आप बेसिक इंफॉर्मेशन आप समझ लो। देखो, इवेल्युएट टाइप का एक सम के आने के चांसेस रहते हैं, तो इवेल्युएट वाले टाइप के आप सम को कैसे आइडेंटिफाई करोगे, कैसे आप उस सम को सॉल्व करोगे, वहां पे आपको डायरेक्ट इवेल्युएट लिखा होगा। बट कभी-कभी देखो इसके लिमिट को समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। जैसे यहाँ पे एक्सजेड लिखा है, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे वाई लिखा हुआ है और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जीरो टू वन लिखा है। अब दोस्तों अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हमारे पास एक्स है, वाई है, जेड है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे वाई जेड है, तो कंफर्म हो गया कि भाई ये एक्स का लिमिट है। कौन एब्सेंट है? एक्स एब्सेंट है, मतलब एक्स का लिमिट डन। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे जीरो टू वाई है, अब अपने पास वाई और जेड बचा, तो कौन यहाँ पे एब्सेंट है दोस्तों? अगर दो लोग बचे और उसमें एब्सेंट कौन है? वाई तो प्रेजेंट है, एब्सेंट कौन है? सर जेड एब्सेंट है। और अगर दोस्तों अगर ये भी आपको समझ में आ गया तो अब एक्स हो गया, जेड हो गया, कौन एब्सेंट है? वाई एब्सेंट है, तो यहाँ पे आप डायरेक्ट वाई ले सकते हो। तो इस तरह से आप फास्ट तरीके से आप अपनी चीजों को कवर कर सकते हो। अगर दोस्तों यहाँ पे इन केस अगर समझो ऐसा सम आता है जहां पे दोस्तों आपको ऐसा तो दिया है बट इसके बाद यहाँ पे वन दिया है और यहाँ पे समझो टू दिया है, ऐसे मैं रैंडमली ले रहा हूँ कुछ भी, बस आपको समझाने के लिए। तो यहाँ पे अगर आपको समझ में आए कि सर यहाँ तो ये एक्स का लिमिट है, एक्स एब्सेंट है, सर यहाँ तो समझ में नहीं आ रहा है, तो अब सर हमारे पास दो लोग हैं वाई और जेड, क्योंकि एक्स का लिमिट तो हो चुका है, तो दोस्तों इसमें से आप कुछ भी ले सकते हो। अगर सपोज आपने इसको वाई कंसिडर किया तो यहाँ पे आप इसको जेड ले सकते हो। तो इस तरह से आपको ट्रिपल इंटीग्रेशन की चीजों को कवर करना है। दोस्तों ट्रिपल इंटीग्रेशन के अंदर अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो कम से कम आपको यहाँ पे एट सम अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो आपकी चीजें बहुत अच्छे से हो जाती है। और दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे जो क्रैश कोर्स चल रहे हैं, मुंबई यूनिवर्सिटी का क्रैश कोर्स चल रहा है और एस पी पी यू और बाटू का, तो देखो मैंने जो क्रैश कोर्स के अंदर जो चीजें कवर कराई है, जिनको ट्रिपल इंटीग्रेशन का जो टॉपिक है मैंने कैसे कवर कराया, इवेल्युएट के आप तीन सम सॉल्व कर लो मस्त एकदम। अगर आप वो तीन सम सॉल्व करते हो तो आप बहुत अच्छे से तैयार हो जाते हो। वॉल्यूम ऑफ टेट्राहेड्रॉन में वन टू और एक स्पेशल सम मैंने सॉल्व करा के दे दिया। हाँ, देन इसके बाद स्पीयर में अगर आप एक सम सॉल्व करते हो फिर भी काम हो जाता है, पर वहां पे मैंने तीन सम्स बताया कि अगर ज्यादा से ज्यादा कितना भी वेराइटी घुमा के आया तो आप सॉल्व कर सकते हो, उसको मैं बोलता हूँ एवरग्रीन सम्स, जो मैंने उसके अंदर कराया। और एलिप्सॉइड में एक सम अगर आपने सॉल्व किया और सिलेंडर का कॉन्सेप्ट, तो अगर आपने इतनी चीजें अगर आपने कवर कर दी तो आपका काम हो गया। तो मतलब मिल पूरा मिला जुला के अगर आपने seven to eight sum solve किया तो हो गया।
बहुत ही अच्छे तरीके से पूरा का पूरा क्रैश कोर्स हमारा चल रहा है। और अगर आपको जुड़ना हो है तो दोस्तों आप जुड़ सकते हो, पर एक मैं बोलना चाहता हूँ कि लाइव क्रैश कोर्स से जुड़ना, लाइव लेक्चर्स तो अब बहुत कम बचे हुए हैं, बट उसका एक बेनिफिट ये है कि आपको डिटेल लेक्चर्स पूरे के पूरे फ्री में मिल जाएंगे, जिससे क्या होगा कि आपके पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स रहेंगे प्रैक्टिस करने के लिए। और मैंने बोला है कि आप बहुत ज्यादा भी एग्जाम्पल्स मत प्रैक्टिस करो, बट यहाँ से आप चीजें अगर देख लेते हो और उसके बाद डिटेल लेक्चर से आप नोट्स देख लेते हो तो आपको बहुत सारी चीजें पहले से ही, मतलब ज्यादा मेहनत नहीं करना होगा और एक स्पेसिफिक आपकी तैयारी हो जाएगी। इस वन शॉट वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि इसमें से वन सम सॉल्व कराऊं। ये देखो ये वाला मैं वन सम कराऊंगा, बाकी के दो सम आपको ट्राई करने हैं, क्योंकि देखो आप अगर यूट्यूब पे कर रहे हो तो आपको भी मेहनत करना होगा। और साथ में स्पीयर में अगर मैं यहाँ पे एक ही सम सॉल्व कराऊंगा, बाकी का दो आपको करना होगा, और इलिप्सॉइड का भी सम मैं बता दूंगा। तो इस तरह से कुछ पार्ट अगर आप यूट्यूब पे मेरे साथ पढ़ रहे हो तो आपको भी मेहनत करना होगा, और अगर आप एप्लीकेशन के ऊपर हो तो फिर तो टेंशन नहीं है, वहां पे तो पूरा मेहनत मैं ही करवा के ले रहा हूँ, बस आपको पढ़ना है। तो चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीजों को स्टार्ट करते हैं, सॉल्व करते हैं, देखते हैं कि कैसे ये क्वेश्चन सॉल्व होता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से इवेल्युएट वाला पार्ट अगर आपने सम सॉल्व कर लिया तो आप आराम से, और इसके पहले आपको डबल इंटीग्रेशन बहुत अच्छे से कवर करना चाहिए। अब देखो मैं यहाँ पे अगर कवर करता हूँ, देखो ये, तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे ये जीरो टू वाई जेड है, तो आपको पता है कि ये किसका लिमिट है, एक्स का लिमिट है। और आपको पता है कि अगर एक्स का लिमिट है तो हमारे पास एक्स वाई जेड है, एक्स तो हो गया ना, तो हमारे पास क्या बचा दोस्तों, वाई जेड। अब वाई जेड हमारे पास बचा है तो आप रेंडमली इसके अंदर से किसी एक को y कंसीडर कर लो और किसी एक को दोस्तों z कंसीडर कर लो। ये कॉन्सेप्ट तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया। अब चलते हैं दोस्तों वन बाय वन इसे सॉल्व करने के लिए, कोशिश करते हैं कि भाई ये सॉल्व हो जाए और हमारा आंसर भी आ जाए। अब देखो दोस्तों मैं यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करूंगा, तो देखो ये जीरो टू टू ऐसे ही रखूंगा, जीरो टू वन ऐसे ही रखूंगा, और ये वाला पार्ट जैसे डबल इंटीग्रेशन में हमने मजेदार तरीके से चीजों को कवर किया, वैसे सेम इस वाले पार्ट को सॉल्व करूंगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पे x है इसलिए अंदर मैं dx लूंगा। ये सब बेसिक कॉन्सेप्ट समझना, जिससे आप अलग एक्स्ट्रा सम भी अगर आप नहीं प्रैक्टिस करते हो तो भी कोई भी सम आ जाए तो आप सम सॉल्व कर लोगे अगर आप कॉन्सेप्ट को समझते हो। अब देखो ये आपको पता है x का लिमिट है इसलिए अंदर हमने dx लिया। अब देखो दोस्तों यहाँ पे गया जीरो टू टू, यहाँ पे गया दोस्तों जीरो टू वन। हाँ, यहाँ पे अगर मैं ध्यान से देखने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा इसका इंटीग्रेशन मैं लूंगा। अब इसके अंदर ये नहीं समझ में आता कि सर मैं कौन से टर्म का इंटीग्रेशन लूं, तो दोस्तों यहाँ पे dx है, तो बस आप x वाले टर्म का इंटीग्रेशन लेना। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स स्क्वायर बाय टू और ये वाई जेड ऐसे ही रहेगा। तो फाइनली दोस्तों ये हो गया। यहाँ पे क्या है दोस्तों dy और dz। दोस्तों इसका लिमिट क्या है, वाई जेड है, और यहाँ पे क्या है दोस्तों जीरो है।
अब यहाँ तक की चीजें होने के बाद दोस्तों देखो ये टू है, ये जीरो है, ये जीरो से वन है। हाँ, अब यहाँ पे देखो टू कांस्टेंट है तो वन बाय टू हमने बाहर ले लिया। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि सर इसके अंदर हम वैल्यूज किसके ऊपर पुट करें। देखो भाई अगर आप एग्जाम के लास्ट टाइम पे, लास्ट मोमेंट पे भी अगर इस वीडियो को देख रहे हो तो भी आपकी चीजें बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाएगी और बहुत अच्छे से आप बहुत ही अच्छा मार्क्स स्कोर कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे क्या है दोस्तों वन बाय टू, यहाँ पे क्या है दोस्तों जीरो टू टू, यहाँ पे क्या है दोस्तों जीरो टू वन। अब देखो यहाँ पे मैं वैल्यू पुटअप कर रहा हूँ। अब सर इसमें से किसमें वैल्यू पुटअप करूँ, एक्स में करूँ कि वाई के करूँ कि जेड में? तो भाई यहाँ पे क्या है डी एक्स है, तो एक्स में आपको वैल्यू पुटअप करना है। तो देखो मैं एक्स में अगर वैल्यू पुटअप करूँ तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर और क्या हो जाएगा दोस्तों जेड स्क्वायर, और फाइनली अपने पास क्या है दोस्तों वाई जेड अपने पास ऑलरेडी है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों डी वाई और डी जेड। अब यहाँ तक का पार्ट कवर होने के बाद अब देखो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय टू, ये क्या है दोस्तों जीरो टू टू, हाँ ये क्या है दोस्तों जीरो टू वन, और यहाँ पे अगर हम देखें तो वाई, तो यहाँ पे क्या होगा वाई क्यूब, ये क्या हो जाएगा जेड क्यूब, और ये डी वाई और ये डी जेड। अब नेक्स्ट हमारा जो टारगेट है दोस्तों वो किसके ऊपर है दोस्तों, वाई वाले पे। अब वाई वाले पे अगर हमारा टारगेट है तो वाई वाले का पार्ट दोस्तों ये है। अब बस आपको वाई वाले पे भी जाना है, तो वाई वाले पे अगर आप चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय टू, ये जीरो टू टू, और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो बस वाई वाले को सॉल्व करेंगे तो y raise to four upon four इसका इंटीग्रेशन आएगा, जेड क्यूब ऐसे ही आएगा। तो दोस्तों वाई वाला भी सॉल्व हो गया, यहाँ पे वन आया और यहाँ पे दोस्तों डी जेड आया। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे ये जीरो टू टू है। अब दोस्तों देखो ये फोर अगर मैं बाहर लेता हूँ तो आप यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एट। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे तो वाई रेस टू फोर है, यहाँ पे जेड क्यूब है और यहाँ पे क्या जीरो वन है और यहाँ पे डी जेड है। जस्ट अगर आप वैल्यूज पुटअप कर रहे हो, अब मैं इसको चाहता हूँ कि मैं इसको नेक्स्ट पेज पे ले लूँ और नेक्स्ट पेज पे मैं चाह रहा हूँ कि इसका वैल्यूज मैं सॉल्व करूँ। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे वैल्यूज सॉल्व करने की कोशिश करते हो तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय एट, ये तो इंटीग्रेशन जीरो टू टू ऐसे ही रहेगा। अब बताओ ये वैल्यूज किस पे जाएगा, वाई पे जाएगा, क्योंकि हम विथ रिस्पेक्ट टू वाई हमने पुट किया था। तो यहाँ पे वन रखूंगा तो one raise to four same रहेगा तो ये जेड क्यूब आएगा। जीरो रखूंगा दोस्तों वाई पे तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे डी जेड। अब देखो ये वन बाय एट है। अब दोस्तों इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, raise to four upon four, x raise to n वाला फॉर्मूला अप्लाई कर रहा हूँ। देखो जिनको नहीं समझ में आ रहा है एक्स रेस टू एन का इंटीग्रेशन क्या होता है, x raise to n plus one upon n plus one. नहीं तो बोलोगे सर ये कहाँ से आप लिख रहे हो, जिनको फॉर्मूला भी अगर ये नहीं याद होगा। तो यहाँ पे थ्री है इसलिए थ्री प्लस वन फोर हो जाता है, नीचे फोर। यहाँ पे क्या है दोस्तों जीरो है, यहाँ पे क्या है दोस्तों टू है। अब देखो दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वन है, ये फोर एट फोर ज़ा थर्टी टू होगा। और दोस्तों यहाँ पे अगर हम देख जेड की जगह पे अगर ये टू रखूँ, अगर समझो यार देखो जिनको नहीं समझ में आ रहा उनके लिए कर रहा हूँ, तो वन अपॉन थर्टी टू, और यहाँ पे अगर मैं टू रखूँ टू रेस टू फोर और यहाँ पे जीरो रेस टू फोर, तो finally one upon thirty two multiply by two raise to four कितना होता है दोस्तों सिक्सटीन। तो यहाँ पे फाइनली क्या हो जाएगा, अगर मैं इसको डिवाइड करूँगा तो क्या आएगा सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन और यहाँ पे क्या आएगा टू जा थर्टी टू। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे हमारा जो आंसर आया दोस्तों कितना है वन बाय टू। तो इस तरह से अगर आप बहुत सारे अलग अलग एग्जाम्पल्स, अगर आपने एक एग्जाम्पल मैंने कराया, अगर आप एक दो एग्जाम्पल्स और आगे की ओर, अब देखो यहाँ पे इस टाइप का सम आपको मेरे हिसाब से सॉल्व करना चाहिए और इसके सॉल्यूशन मेरे डिटेल लेक्चर्स में आपको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मिल जाएंगे। इसके सॉल्यूशन अगर आप बुक में देखोगे तो बहुत ही डेंजर है। अब दोस्तों यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ टेट्राहेड्रॉन की ओर बढ़ता हूँ। वॉल्यूम ऑफ टेट्राहेड्रॉन इतना सिंपल तरीके से मैंने बोला कि टॉप थ्री क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए, जिसमें से पहला क्वेश्चन ये है और ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर आपको पीछे का इंटीग्रेशन आता है तो ये आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले मैं जो उन्होंने दिया है x zero y zero z zero लिखूंगा। फिर मैं अगर बात करूँ तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा दोस्तों, एक्स है, यहाँ पे क्या है दोस्तों वाई है और यहाँ पे क्या है दोस्तों जेड है। हमारे पास जो इक्वेशन है दोस्तों x plus y plus z which is equal to one. अगर मैं यहाँ से बात करूँ, अगर समझो यहाँ से आप x से भी वैल्यूज फाइंड आउट कर सकते हो, z से भी कर सकते हो, दोनों से आंसर सेम आता है, ये चीज ध्यान रखना। अगर मैं z से वैल्यूज निकालूं तो z equal to one minus x आएगा और माइनस वाई आएगा। तो देखो यहाँ पे तो ये क्या है one minus x minus y, ऊपर से भी आप सॉल्व कर सकते हो, ये मत सोचना कि ऊपर से अलग आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो मैंने z तो ले लिया, z खत्म हो गया। अब मेरे पास क्या बचा दोस्तों x y which is equal to one. अब मुझे किसका चाहिए y का, तो y इक्वल टू क्या आएगा वन माइनस एक्स, तो यहाँ पे हमने वन माइनस एक्स रख दिया। अब दोस्तों अगर आप देखोगे तो y भी खत्म हो गया, तो अब x इक्वल टू क्या वन बचा वन। तो इस तरह से आप अपनी चीजों को कवर कर सकते हो। मैंने बोला ना ये जो टॉपिक्स है, मैं डबल इंटीग्रेशन वाले टॉपिक पे इतना मैंने मेहनत किया ना क्रैश कोर्स में, अराउंड छह घंटे के मैंने लेक्चर्स लिए और मैंने अलग अलग स्लॉट में लिया, मतलब दो दिन पूरा का पूरा मैंने डबल इंटीग्रेशन के लिए काम किया, जो बच्चे क्रैश कोर्स में जुड़े थे। अब क्रैश कोर्स में जुड़ने के बाद कैसा हुआ पता है, आप वो वीडियो देखना जब आप जाओगे, अगर कोई ले रहा होगा तो देखना कि उसके अंदर मैं एक एक बच्चों से पूछता था, ठीक है आप लिमिट बताओ, इसका लिमिट बताओ, और बच्चों के अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ गया, बोले यार सर मतलब पूरा का पूरा आपके साथ हमारा टॉपिक होते जा रहा है। तो ये एक बेनिफिट है, ये चीज मैं यूट्यूब पे नहीं कर सकता। यूट्यूब पे मैं बहुत अच्छा पढ़ा सकता हूँ, पर वहां पे आप सामने रहते हो तो मैं बोल सकता हूँ ठीक है सोनू आप आंसर बताओ, ठीक है आप आंसर बताओ। देखो उसमें मैंने अलग अलग बोला होगा, पार्थ आप आंसर बताओ, मैंने अलग अलग चीजें बार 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 मैंने किसी का चेतस आप आंसर बताओ, ऐसे मैंने बोला होगा। तो वहां पे लोग फटाफट आंसर बताते थे जिससे हमें पता चल रहा था। तो अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर आपको बस मेरा डबल इंटीग्रेशन कराने का मेन रीजन ये था कि जिससे क्या हुआ, फिर ट्रिपल इंटीग्रेशन जो सॉल्व करता था एकदम ईजी है वो। देखना ट्रिपल इंटीग्रेशन बच्चे आंसर दे रहे थे सब। और साथ में फिर अब आज मेरा, आज भी मेरा सेशन, अभी भी लाइव सेशन बाकी है, अभी मेरा आज रेक्टिफिकेशन पे होने वाला है या तो डी यू I S पे। तो ये वीडियो जाने के बाद भी अगर आज कोई जुड़ता है तो आज दिखाई देगा उसको लाइव सेशन। तो इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर आपने अपना एम रखा है, अगर आप चाहते हो कि नहीं मेरे को कोई पढ़वाने वाला चाहिए, तो आप लेक्चर से आपको जुड़ना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो लिमिट की, तो मैंने बोला था इसमें से सबसे पहले कांस्टेंट जीरो टू वन वाला ले लो। तो यहाँ पे एक्स जीरो टू वन है, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ x zero to one, y का वैल्यू क्या आएगा दोस्तों जीरो टू, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों y equal to one minus x, और z का वैल्यू क्या आएगा zero to one, z equal to one minus x minus y. तो ये आपको सीक्वेंस फॉलो करना है एक्स, वाई और z। अब दोस्तों यहाँ पे हाँ कभी कभी हो सकता है कि आपको नीचे से भी प्लॉट करना होगा, तो मैंने बोला जीरो टू वन, जहाँ पे पहला कांस्टेंट है पहले वो लिखो, फिर सिंगल वेरिएबल वाला लिखो, फिर डबल वेरिएबल वाला लिखो, इस तरह से एक सीक्वेंस रखना। अब दोस्तों देखो मैं यहाँ पे चेंजेस करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो वन अपॉन, ये देखो ये one plus x plus y plus z का क्यूब, ये सेम दिख रहा है। यहाँ पे d x d y d z आपको दिखाई दे रहा है। D x d y d z को हम देखो पहला जेड है तो यहाँ पे पहला डी जेड आएगा, फिर डी वाई आएगा, फिर डी एक्स आएगा। तो दोस्तों पहला मैं ये वाला पार्ट सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। अब देखो मैं कितने सिंपल लैंग्वेज में आपको ये पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व करा के दे रहा हूँ। देखो जनरली बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ कि ये टाइप के इंटीग्रेशन को अलग फॉर्मूले से करते हैं, पर मेरा फॉर्मूला थोड़ा अलग है। मैं ये वाला फॉर्मूला यूज़ करता हूँ और बहुत सारे ये वाला भी यूज करते होंगे मेरी तरह, तो मैं ये वाले फॉर्मूले से सम सॉल्व करा। तो यही सम आप बुक में देखोगे तो माइनस थ्री ऊपर आके एक्स रेज टू एन वाले फॉर्मूले से सॉल्व किया, पर मैं इससे सॉल्व करता हूँ जिससे सिंप्लीफिकेशन बहुत सही आता है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये देखो ये जीरो टू वन है, ये zero to one minus x है, और अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसको अगर आप सॉल्व करने जा रहे हो तो आंसर क्या आएगा दोस्तों minus one, n minus one मतलब थ्री माइनस वन कितना आएगा दोस्तों two, one plus x plus y plus z, और यहाँ पे थ्री माइनस टू कितना, थ्री माइनस वन कितना आएगा दोस्तों टू। और फाइनली दोस्तों ये सॉल्व हो गया, z के आगे जो भी टर्म था उससे हम डिवाइड करते पर कुछ नहीं है। और यहाँ पे क्या आएगा one minus x minus y, और यहाँ पे जीरो, और यहाँ पे डी वाई, और यहाँ पे डी एक्स। तो ये भी दोस्तों पूरा का पूरा पार्ट हो गया। अब देखो एक तरह से आप इवेल्युएट की तरह भी ये सम आप आ सकता है, तो आपको वहां पे सॉल्व करने आना चाहिए। अब देखो दोस्तों ये जीरो टू वन है, Zero to one minus x है। अब आपको क्या करना है, माइनस वन बाय टू जो कॉन्स्टेंट है उसको हमने बाहर ले लिया। अब दोस्तों देखो ये जिनको कॉन्सेप्ट जिनका क्लियर है, सम कितना भी डेंजर आ जाए वो तुरंत करेंगे। आप समझो एग्जाम के कुछ घंटे पहले ही मेरा वीडियो देख रहे हो तो भी आपको बहुत मजा आएगा और बहुत अच्छा आप कॉमेंट करोगे। सर हमने ये सॉल्व, ये हमें पुट कहाँ पे करना है लिमिट, तो डी जेड के रिस्पेक्ट में, तो बस जेड के पोजीशन में पुट करो। तो देखो यहाँ पे one plus x plus y वैसी है, बस ये जेड पोजीशन पे क्या आएगा दोस्तों, one minus x minus y हमने पुट किया और ये स्क्वायर है माइनस, क्योंकि ये कांस्टेंट टर्म हमने पहले ही बाहर ले लिया, वन अपॉन यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, one plus x plus y, z के पोजीशन पे जीरो आएगा और यहाँ पे होल स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों डी वाई और डी एक्स। शानदार तरीके से सम सॉल्व होगा। अब देखो दोस्तों ये देखो ये x और ये x कैंसिल हो गया, ये y और ये y कैंसिल हो गया। अब फाइनली दोस्तों यहाँ पे i which is equal to यहाँ पे minus one by two, zero to one, zero to one minus x, please ध्यान देना। अब one upon one plus one two, two का स्क्वायर दोस्तों फोर, और यहाँ पे वन अपॉन यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों one plus x plus y का होल स्क्वायर, और दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो dy और dx। तो ये हमने इसका पूरा का पूरा सिंप्लीफाई कर दिया। अब सिंप्लीफाई करने के बाद दोस्तों मैं आगे की ओर बढ़ रहा हूँ और इसके आगे के स्टेप्स को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो माइनस वन बाय टू यहाँ पे गया दोस्तों जीरो टू वन, यहाँ पे गया दोस्तों zero to one minus x. अब यहाँ पे अगर आप देखने जा रहे हो तो दोस्तों अब चलते हैं y वाला इंटीग्रेशन सॉल्व ही कर देता हूँ। तो देखो यहाँ पे कर देता हूँ, देखो यहाँ पे y वाला ले लेता हूँ, ये y का इंटीग्रेशन है। तो ये वाला इंटीग्रेशन जो मैं y का सॉल्व करूंगा तो ये लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप सॉल्व कर सकते हो। तो देखो यहाँ पे हम सॉल्व करने जा रहे हैं। अब देखो यहाँ पे अगर आप सॉल्व कर रहे हो वन अपॉन फोर है, विथ रिस्पेक्ट टू y कर रहे हो तो y आएगा साथ में, और देखो यहाँ पे one upon x raise to n है, तो यहाँ पे फिर से वही वाला फॉर्मूला आएगा जैसे इसमें अप्लाई हुआ है। तो क्या आएगा दोस्तों फॉर्मूला क्या है, minus one upon n minus one, n minus one मतलब टू माइनस वन वन आता है, और दोस्तों यहाँ पे one plus x plus y raise to n minus one मतलब टू माइनस वन वन होगा, और समथिंग यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, इसका लिमिट क्या है वन माइनस एक्स और जीरो, और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे दोस्तों डी एक्स। अब नेक्स्ट स्टेप में फिर से वही फंडा है, वही तरीका है। अगर आप ध्यान से अच्छे से देखोगे तो देखो यहाँ पे minus one by two zero to one. अब देखो दोस्तों यहाँ पे वन बाय फोर मैं अभी पुटिंग नहीं कर रहा हूँ, ये माइनस माइनस प्लस कर दे रहा हूँ कि आपको अच्छे से समझे। One plus x plus y, और यहाँ पे वन माइनस एक्स, यहाँ पे जीरो और ये डी एक्स। अब यहाँ पे i which is equal to minus one by two. अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आगे के चीज़ों को आप किस तरह से लिखोगे, तो देखो यहाँ पे जीरो टू वन है। अब देखो मैं लिमिट पुट कर रहा हूँ तो वन अपॉन फोर है, ये लिमिट कहाँ पे पुट होगा वाई पे, तो यहाँ पे क्या आएगा वन माइनस एक्स, और दोस्तों यहाँ पे अगर मैं पुट करूँ तो वन प्लस एक्स प्लस यहाँ पे देखो वाई की जगह पे चेंज हो जाएगा वन माइनस एक्स।
अब यहाँ पे आपने पुट किया, अगर समझो आपने अब जीरो पुट किया तो देखो किस तरह से ये आता है। अभी आपने ये पूरा का पूरा पार्ट लिख दिया, यहाँ जगह का प्रॉब्लम है, हाँ। अब देखो दोस्तों यहाँ पे, चलो यहाँ लिख देता हूँ। अब यहाँ पे आपने ये पुट कर दिया माइनस, अब देखो आप जीरो पुट कर रहे हो, जीरो पुट कर रहे हो तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। देखो ये पूरा हमने एक वैल्यू पुटअप किया जीरो और ये प्लस है। अब देखो यहाँ पे अगर मैं जीरो पुट करूँ तो बस y की जगह पे पुट करूंगा तो ये क्या आएगा one upon one plus x और समथिंग ये हो जाएगा, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों डी एक्स। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद यहाँ पे I which is equal to minus one by two zero to one, और अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो वन बाय फोर, आप मल्टीप्लाई अंदर कर सकते हो वन सा, और यहाँ पे क्या आएगा एक्स बाय फोर, देखो one by four into x, x by four होगा। यहाँ पे अगर आप सम सॉल्व करना चाहते हो, ये ये कैंसिल हो गया तो वन बाय टू आएगा, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों one upon one plus x और ये डी एक्स। तो लगभग हमने ये पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व कर दिया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट सॉल्व होने के बाद अब चलता हूँ दोस्तों इसको अब आगे की ओर ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। अब देखो अगर आप आगे की ओर ख़त्म करते हो तो I which is equal to minus one by two. अब देखो दोस्तों मैं अभी भी इंटीग्रेशन नहीं अप्लाई कर रहा हूँ, पहले ये दोनों पार्ट का कैलकुलेशन कर रहा हूँ। अब देखो ये दोनों पार्ट का कैलकुलेशन करने के लिए one by four plus three by two, one by two अगर करोगे तो देखो one by four plus one by two तो थ्री बाय फोर आ रहा है। देखो दोनों कांस्टेंट थे तो मैंने इसको थ्री बाय फोर साथ में रखा, माइनस एक्स बाय फोर और वन प्लस एक्स। प्लीज़ दोस्तों नीचे कमेंट करना मत भूलना, जिससे मेरे अंदर एक मोटिवेशन रहेगा, मैं ऐसे ही आपके लिए काम करते रहूँगा। अब दोस्तों देखो यहाँ पे वन बाय टू, अब मैं इंटीग्रेशन ले रहा हूँ, ये देखो कांस्टेंट है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है तो यहाँ पे डायरेक्ट एक्स आएगा। यहाँ पे दोस्तों एक्स का इंटीग्रेशन क्या आता है, x square by two, two आएगा, फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा एट हो जाएगा। यहाँ पे वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या आता है दोस्तों, लॉग लॉग एक्स आता है, और यहाँ पे लिमिट क्या है दोस्तों जीरो टू वन। तो finally I which is equal to minus one by two. अब मैं यहाँ पे अगर चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों थ्री बाय फोर, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय एट, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों लॉग वन, यहाँ पे रखूँगा तो वन प्लस वन टू हो जाएगा, और माइनस अगर मैं यहाँ पे जीरो रखूँ ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे अगर मैं जीरो रखूँ तो लॉग वन जीरो होता है, फाइनली ये जीरो ही आने वाला है। तो यहाँ पे अगर मैं पूरा का पूरा कैलकुलेशन करूँ, यहाँ पे माइनस वन बाय टू, ये दोनों का आप कैलकुलेशन कर सकते हो, तो three by four minus one by eight, तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे फाइव बाय एट हमारा आंसर आ रहा है और माइनस लॉग टू। तो देखो एक आपके अंदर एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस आ गया होगा, हाँ सर ये तो बहुत सिंपल सा सम हो गया। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये सम आपने जैसे ही सॉल्व किया, उसके बाद मुझे ऐसा लगता है कि हाँ देखो ये वाले सम्स को आपको सॉल्व करना चाहिए। देखो यहाँ पे समथिंग यहाँ पे दिया है, वॉल्यूम ऑफ टेट्राहेड्रॉन का ही सम है, सेम है, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे ये टाइप का सम है, मतलब इसके अगर आप देखोगे नीचे ए बी सी का वैल्यूज है, हो सकता है कभी कभार यहाँ पे कांस्टेंट भी आए, तो वो सम भी कैसे सॉल्व करते हैं मैंने बताया। तो यहाँ पे अब मैं क्या करूंगा पता है, सबसे पहले x इक्वल टू यू लूंगा, पर उसके नीचे जो वैल्यूज है उसके साथ मल्टीप्लाई करूंगा, y इक्वल टू v लूंगा उसके साथ मल्टीप्लाई करूंगा, z इक्वल टू w लूंगा उसके साथ मल्टीप्लाई करूंगा, then dx dy dz का वैसी वैल्यूज मैंने निकाला। फिर देखो dx dy dz को मल्टीप्लाई किया तो a b c उसका मल्टीप्लीकेशन आया, du dv dw आया पूरा का पूरा। फिर मैंने क्या किया पता है, देखो मुझे u v w जीरो दिया, तो अगर मैं यहाँ पे एक्स वाई जेड मुझे जीरो दिया तो एक्स की जगह पे अगर मैं जीरो रखूंगा तो ए नीचे आएगा तो जीरो आएगा, तो यू का वैल्यू भी जीरो आएगा। वैसे ही सेम वाई पे जीरो रखूंगा तो वी जीरो आएगा, जेड पे जीरो रखूंगा तो डब्ल्यू जीरो आएगा। और सेम दोस्तों यहाँ एक्स वाई जेड पे ये सब्स्टिट्यूशन अगर मैं पुट करूंगा, देखो एक्स वाई जेड पे ए ए कैंसिल हो गया, बी बी ये कैंसिल हो गया, तो फाइनली हमें यू वी डब्ल्यू मिला। और यू वी डब्ल्यू मिला तो सेम जैसे मैंने पीछे फंडा यूज किया था वही फंडा यूज करके आप ये सम सॉल्व कर सकते हो। सेम देखो, बस मैंने अभी क्या वहां पे मैंने नीचे से किया था तो मैंने यहाँ आपको ऊपर से भी दिखाया कि आप ऊपर से भी सॉल्व करोगे हो जाएगा। यू का वैल्यूज निकालो आप इसमें से, वहां पे वी को भेजो, वहां पे डब्ल्यू को भेजो, माइनस होगा, फिर आपका यू खत्म तो अब वी डब्ल्यू बचा, वी का वैल्यू निकालने के लिए डब्ल्यू को वहां पे भेजो, वन माइनस डब्ल्यू। और देखो यहाँ पे पूरा का पूरा ये इंटीग्रेशन सॉल्व हुआ। इंटीग्रेशन सॉल्व होने के बाद, हाँ थोड़ा सा इंटीग्रेशन सॉल्व कैसे हुआ वो भी बता दे रहा हूँ। देखो यहाँ पे z का वैल्यू है, z का वैल्यू सी डब्ल्यू हमने कंसिडर किया है कहीं पे, देखो C W D x D Y D Z हमने यहाँ पे पूरा मल्टीप्लाई करके लिख दिया और फाइनली ये लिमिट है। बाद में इंटीग्रेशन का प्रोसीजर पता है तो आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो ये सब चीजें आपको आनी चाहिए। इससे रिलेटेड एक और सम है जो आपको और अच्छे से समझ में आना चाहिए। अगर आपने ये सम सॉल्व किया तो मैंने बोला वो कांस्टेंट वाला, वो भी मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है, कभी अगर कांस्टेंट रहा तो किस तरह सम कर, सॉल्व करना है। अब देखो दोस्तों ये स्पीयर है और ये इलिप्सॉइड है। आपको इतना इन्फॉर्मेशन अगर पता है तो इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप सॉल्व कर सकते हो। स्पीयर के क्वेश्चन में मैंने बोला है कि जब भी अगर फर्स्ट ऑक्टेंट बोला है तो डायरेक्ट सम सॉल्व करने का, यही लिमिट लेके डायरेक्ट सम सॉल्व करना है। बट अगर स्पीयर के क्वेश्चन में फर्स्ट ऑक्टेंट नहीं बोला है तो आपको एट से मल्टीप्लाई करना है। देखो मैंने लिखा है फर्स्ट ऑक्टेंट बोला डायरेक्ट सम सॉल्व कर दो ये लिमिट लेके, पर अगर होल स्पीयर बोला तो आपको एट से मल्टीप्लाई करना है। अगर नहीं भी बोला है होल स्पीयर तो भी आपको एट से मल्टीप्लाई करना है। समझ जाना वो स्पीयर मतलब होल स्पीयर की ही बात कर रहे हैं, पर अगर फर्स्ट ऑक्टेंट बोला तो डायरेक्ट। अब दोस्तों ये आपको कैसे याद रखना है इसका भी ट्रिक बता दे रहा हूँ। देखो एक्स है, वाई है, जेड है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, आर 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 याद हो गया, sine theta sine theta cos theta याद हो गया। बाद में आप यहाँ पे सी एस याद रख सकते हो, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों कॉस फाई और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों साइन फाई।
sine phi. तो देखो इस तरह से आप अपनी चीजों को पूरा का पूरा याद कर सकते हो। अब ये पूरा का पूरा अगर आपको याद हो गया सिस्टमेटिक वे में, अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये पूरा हो गया। अब आपको इसके लिए एक स्पेशल इक्वेशन याद रखना है, x square plus y square plus z square कहीं पे भी आया इक्वल टू आपको आर स्क्वायर लिखना है इसके लिए। अब दोस्तों इसके बाद मैंने बोला ये तीनों को देखो यहाँ पे d x d y d z जो दिखाई दे रहा है उसका एक प्रॉपर आंसर आपको याद होना चाहिए। बहुत ही सिंपल सा आंसर है, d r d theta d phi तो आपको याद है। उसके आगे बस क्या याद रखना है, आर स्क्वायर साइन थीटा, बस ये अगर आपने याद कर लिया अभी जस्ट एक बार आप अगर एग्जाम के लास्ट टाइम पे देख रहे हो तो एक बार उसको रिवाइज कर लो। और आर का लिमिट दोस्तों हमेशा फिक्स है जीरो टू ए, और ए कहाँ पे आएगा दोस्तों, ये जो यहाँ पे जो भी वैल्यूज आएगा वो आपका यहाँ पे वैल्यूज रहेगा। समझो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे वन आया तो वन किसका स्क्वायर है दोस्तों, वन का, तो वन आएगा तो यहाँ पे आएगा जीरो टू वन। अगर इनकेस दोस्तों यहाँ पे फोर आया तो फोर किसका स्क्वायर है, टू का, तो यहाँ पे आएगा जीरो टू टू। तो आप यहाँ पे जो भी वैल्यूज आएगा उसको आप आर, आर स्क्वायर से इक्वेट कर देना तो आपको आर का वैल्यू मिल जाएगा। एक सम था जहाँ पे आर, यहाँ पे वैल्यू दोस्तों टू था, तो आर स्क्वायर से अगर इसको इक्वेट करते हो तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों रूट टू, तो आप वहाँ पे क्या लिखो जीरो टू रूट टू। ये देन ये दोनों सेम है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ये पूरा का पूरा पार्ट सेम है, बस यहाँ पे देखो जो x square plus y square plus z square equal to r square लिख रहे हो, यहाँ पे एलिप्स के इक्वेशन की तरह है, x square upon a square y square upon b square z square upon c square equal to r square है। अब दोस्तों यहाँ पे भी वही फंडा है, यहाँ पे जो भी वैल्यूज आएगा आपको वो कंसिडर करना है। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे वन आया तो आपका लिमिट क्या हो जाएगा आर का जीरो टू वन, और थीटा और फाई का लिमिट फिक्स है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पे देखो बस ये एक्स वाई जेड भी इसका फिक्स है, बट इसके आगे क्या है दोस्तों ए बी सी से मल्टीप्लाई है, और यहाँ पे r sine theta sine phi वही सेम है, जो यहाँ पे है वही सेम है, बस आगे ए बी सी से मल्टीप्लाई, इसलिए d x d y d z लिखते टाइम वही same r square sine theta d theta d phi वही सेम है डी आर, बस आगे ए बी सी एक्स्ट्रा आ गया बस। तो ये दोनों पार्ट में से ये वाला पार्ट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से कवर करना चाहिए। अब देखो यहाँ पे मैंने एक पार्ट सॉल्व किया है, समथिंग यहाँ पे दिया हुआ है और फर्स्ट ऑक्टेंट बोला है दोस्तों of the sphere, first octant बोला है तो हमें सम डायरेक्ट सॉल्व करना है, एट से मल्टीप्लाई नहीं करना है। तो देखो मैंने एक्स वाई जेड का वैल्यू लिखा, d y by d x वो सब लिखा, आर के सभी लिमिट्स लिखे, यहाँ तक सेम है। हाँ यहाँ पे देखो पहला वाला लिमिट हमेशा फिक्स रखना फाइव का है, दूसरा वाला थीटा का है, तीसरा वाला आर का है। तो देखो यहाँ पे सभी लिमिट्स लिखे। आर का लिमिट मुझे कैसे पता चला, तो यहाँ पे देखो x square plus y square z square equal to a square था, तो मैंने क्या बोला यहाँ पे जो भी टर्म है उसको आर स्क्वायर से आप इक्वेट करो तो आर इक्वल टू आपको ए मिल जाएगा, तो आपको पता चल गया zero to a. In case अगर यहाँ पे फोर स्क्वायर होता तो आप क्या करते थे दोस्तों, टू लिखते थे, क्योंकि four square r square which is equal to, अगर समझो यहाँ पे ऐसा होता r square which is equal to four होता तो यहाँ पे आप क्या लिखते, अंडर रूट ऑफ फोर मतलब टू।
अब देखो दोस्तों यहाँ पे आपने सभी लिमिट्स दे दिए। अब ये पूरा का पूरा कैलकुलेशन इससे आया है। एक्स वाई जेड तीनों मल्टीप्लाई कर दो, एक्स वाई जेड, तो देखो R R R R cube हो गया, इसलिए मैंने आर क्यूब लिखा। Sine into sine sine theta हो गया। कॉस, अब बहुत लोग बोलते हैं साइन साइन साइन, ये एंगल अलग है, इसको मल्टीप्लाई मत करना। अब यहाँ पे आप कॉस थीटा, आप देखो मैंने लिखा है कॉस थीटा, देन यहाँ पे कॉस फाई अलग एंगल है, कॉस फाई, साइन फाई यहाँ पे लिखा है। देन दोस्तों यहाँ पे देखो x square plus y square plus z square को मैंने क्या बोला था, आर स्क्वायर लिखने के लिए, तो देखो मैंने यहाँ पे आर स्क्वायर लिखा है। एंड दोस्तों इसका d x d y d z को मैंने क्या बोला था लिखने के लिए, आर स्क्वायर साइन थीटा, देखो r square sine theta d r d theta d phi. मैंने फिर क्या बोला था, आर क्यूब आर स्क्वायर और आर स्क्वायर सभी को प्लस करना है, तो three plus two plus two कितना हो जाएगा दोस्तों, सेवन। और बाद में साइन थीटा यहाँ पे है, यहाँ पे एक साइन थीटा, तो यहाँ पे साइन क्यूब थीटा हो जाएगा, कॉस थीटा एक यहाँ पे है और कोई कॉस थीटा नहीं है तो वैसे ही है, और साइन फाई पहले लिख दिया, फिर कॉस फाई, फिर ये। अब मैंने क्या किया पता है, यहाँ पे आपको कहीं पे भी आपको कोई आर ये सब नहीं दिखाई दे रहा, सब कांस्टेंट टर्म है, तो आप सभी के लिमिट्स को अलग अलग देके डायरेक्ट सम सॉल्व कर सकते हो, डायरेक्ट आप इंटीग्रेशन सॉल्व कर सकते हो। Zero to pi by two इसका लिमिट है दोस्तों फाइव का, इसमें फाइव वाले जो भी टर्म्स है उसको मैंने साथ में लिख दिया। Zero to pi by two किसका टर्म है दोस्तों, zero to pi by two ये थीटा का टर्म है, इसमें से जो थीटा वाले थे उसको एक साथ लिख दिया, और जीरो टू ए आर का था एक साथ लिख दिया। अब दोस्तों ये देखो, ये यहाँ पे मैंने बीटा में लास्ट में आपको एक रिडक्शन फॉर्मूला पढ़ाया था। रिडक्शन फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर समझो यहाँ पे, यहाँ पे zero to pi by two है और यहाँ साइन और कॉस है, तो डायरेक्ट आप आंसर लिख सकते हो, आपको कुछ नहीं करना है। ये दोनों को प्लस करो, वन और वन टू, और फिर उसको टू टू से कम करना है, टू से कम करने जाओगे तो जीरो हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ भी टू रख रहा हूँ। और ऊपर वाला टर्म लिखते टाइम हम वन से माइनस करते हैं, फॉर वन से माइनस करने जाओगे तो जीरो हो जाएगा, इसलिए ऊपर का टर्म वन इंटू वन ऐसे ही रहेगा। अगर आप इसको सॉल्व करते हो तो दोनों को प्लस करोगे तो क्या आएगा दोस्तों फोर, फिर उसको टू से कम करोगे तो यहाँ पे टू आएगा। और उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, ऊपर थ्री में से मैंने बोला ना वन से कम करना है, बीटा के लास्ट लेक्चर में मैंने ये चीजें आपको सिखाई, रिडक्शन वाला याद से जाके मेरा देखो, तो यहाँ टू आएगा और यहाँ पे वन से अगर मैं कम करूंगा तो वन का वन ही रहेगा, उसका कुछ दिक्कत, या तो आप इसको अपने तरीके से भी इंटीग्रेट कर सकते हो, पर मेरा ये तरीका है जो मैंने बहुत अच्छे से कोर्सेज में कवर करा है। देन यहाँ पे इसका जस्ट इंटीग्रेशन लिया तो r raise to eight upon eight. अब देखो दोस्तों इस पूरे को सॉल्व किया तो ये आया, यहाँ पे इसको सॉल्व किया और फाइनल आंसर अपना ये आया। तो इस तरह के कुछ एग्जाम्पल्स हैं। मैंने कोर्सेज के अंदर दोस्तों डबल स्पीयर अगर आता है इस टाइप के सम्स भी मैंने सॉल्व कराए किस तरह से आपको सम सॉल्व करना है। और ये नेक्स्ट पार्ट है दोस्तों एलिप्सॉइड का पार्ट है, उसका मैंने कॉन्सेप्ट आपको बता ही दिया, आप आराम से ये सम भी सॉल्व कर सकते हो। बस माइनस साइन कॉमन लो, वहां पे आप आर स्क्वायर रखो, लिमिट पुट करो, फटाफट सम सॉल्व करो। तो दोस्तों बहुत ही अच्छे से एक शॉर्ट तरीके में पूरा का पूरा लेसन का ओवरव्यू दे दिया हूँ। उम्मीद करूंगा कि अगर आप इतनी चीज़ों को अगर आप कवर कर लेते हो तो आप बहुत ही अच्छे से अपनी चीज़ों को कवर कर लोगे। बस एक सिलेंडर का एक क्वेश्चन कोई ना कोई आप देख लेना, बट अगर आप इतना भी करके जाते हो तो सिलेंडर का क्वेश्चन कहीं ना कहीं ऑप्शन में आता है, तो आप उस क्वेश्चन को मत अटेम्प्ट करना, यहाँ तक कर लोगे तो आपका काम हो जाएगा। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अगर किसी को कोर्स से जुड़ना है तो नीचे लिंक दिया है, वो जुड़ सकता है। जय हिंद दोस्तों।